बड़ा ही भरोसा है हमें इस देव गुरु बृहस्पति पर, क्योंकि इसे ही भगवान का दूसरा स्वरूप कहा जाता है। यही देव गुरु बृहस्पति भाग्य के कारक होते हैं और जब यही वक्रत्व अवस्था पर आते हैं 9 अक्टूबर से लेकर के 4 फरवरी सन 2025 तक, तब एक ऐसे कड़ी के रूप में कार्य करेंगे जहां पर सन 2024 से हमको सन 2025 के उच्चतम भाग्य तक ये पहुंचा पाएंगे। अनेक वीडियो आपने देखा होगा इस देव गुरु बृहस्पति पर। हम अपने अनुभव के आधार पर कुछ बातें हैं जो आपको साझा करने जा रहे हैं इस वीडियो के माध्यम से। कहाँ पर क्या कुछ हमें प्राप्त होता है और कहाँ पर हमें सावधानी भी रखनी होगी इसी गुरु के वक्रत्व अवस्था में, क्या उपाय करने चाहिए। ज्योतिष में नैसर्गिक रूप से देवगुरु बृहस्पति के अंदर इस समय पर चेष्टा बल की वृद्धि हो चली है। एक ऐसा भरोसा हमारे अंदर कायम है जो भगवान कभी टूटने नहीं देंगे। हमारा एक क्षण भी यदि उस ईश्वर के प्रति लगा हुआ है तो वो भगवान हमारे कर्मों को जानते हैं, हमें जानते हैं और उसके अनुरूप हमें जरूर फल प्रदान करेंगे और एक ऐसा फल प्रदान करेंगे जो श्रेष्ठता के ऊंचाइयों तक हमें पहुंचा पाए। हमने तो करके देख लिया प्रभु, जितना कुछ हमें करना था, सारे प्रयोजन हमने करके देख लिया, उसके बाद भी अब मेरे जीवन पर एकमात्र आशा की किरण यदि कोई नजर आती है तो वो आप हैं। हे गुरुदेव, वो आप हैं और यही गुरु भगवान का पर्याय है। दुनिया से मैं हारा तो आया तेरे द्वार, यहाँ से मैं जो हारा कहाँ जाऊंगा सरकार, यहाँ से मैं जो हारा कहाँ जाऊंगा सरकार। मेरा तो क्या है, मैं तो दुनिया से हारा, पूछेगा तुमसे ही ये संसार सारा। डूब गई क्यों नैया तेरे रहते खेवन हार, डूब गई क्यों नैया तेरे रहते खेवन हार। यहाँ से मैं जो हारा कहाँ जाऊंगा सरकार, यहाँ से मैं जो हारा कहाँ जाऊंगा सरकार।
आज देव गुरु बृहस्पति ठीक एक ऐसे स्थान पर जागृत हैं जो कि आपके भाग्य का स्थान है। कर्क राशि के भाग्य भाव पर देव गुरु बृहस्पति भाग्य के कारक हैं और विराजमान हैं आपके लाभ के घर पर, आपके इनकम के घर पर। क्या इनकम के घर पर विराजमान होकर के हमें कुछ बेहतर उपलब्धियों तक पहुंचा पाएंगे? क्योंकि चेष्टा बली गुरु के अंदर अब फल देने की जो कैपेसिटी है वो तीन गुना अधिक बढ़ गई है। माना जाता है कि चेष्टा बल ग्रह के पास तीन गुना शक्ति बढ़ जाती है। ठीक कर्क राशि के एकादश भाव पर गुरुदेव विराजमान हैं। इस हिसाब से देखा जाए तो कोई बहुत बड़ा इनकम या धन लाभ की स्थिति या हमारे कामनाओं की स्थिति को प्राप्त करने की उपलब्धता इस देवगुरु बृहस्पति के पास समाहित है। कर्क राशि के तो ये योग कारक ग्रह भी बनते हैं और जब ये चेष्टा बली हो जाते हैं तो इनका प्रभाव एक घर पीछे भी प्राप्त होता है जो आपके दसम स्थान का घर माना गया है और यही दसम भाव आपके कर्म क्षेत्र का है, आपके कैरियर का है। इस कारण से गुरु का प्रभाव हमारे कैरियर में पड़ गया। कोई नए उपलब्धि का हम योग चाहते हैं, अपने कर्म क्षेत्र में उन्नति का सोर्स चाहते हैं, कोई नया नाम और प्रतिष्ठा चाहते हैं, ये सब कुछ देवगुरु बृहस्पति हमें दिला सकते हैं आगामी चार महीने में। इनका प्रभाव इतना महत्वपूर्ण होगा कि ये ग्रह जिस स्थान से जुड़ जाते हैं उस स्थान में एक जागृति आ जाती है और उसी प्रकार से मेरे कर्तव्यों का निर्वहन करते हुए मुझे विशेष उपलब्धता तक पहुंचा पाएंगे। यही है देवगुरु बृहस्पति का एक उच्चतम प्रभाव, एक शुभ प्रभाव। अब देवगुरु बृहस्पति के पास कुल तीन दृष्टियां होती हैं जिसके माध्यम से ये विशेष प्रभाव देते हैं अपने पंचम और नवम दृष्टि पर। देखिएगा जरा कहाँ पर क्या दृष्टि पड़ती है। एकादश भाव से इनकी पांचवी दृष्टि पड़ती है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक तीसरे घर पर। तीसरा घर पर इस समय पर दृष्टि पड़ने के कारण आत्मबल की वृद्धि होती है, पराक्रम की वृद्धि होती है। इस समय पर कुछ भी हो जाए आप अपने लाभ के लिए सबसे ज़्यादा प्रयत्नशील रहेंगे। और विशेष बात तो ये हो गई कि देवगुरु बृहस्पति का आश्रय अर्थात उनका भरोसा आपके संग संग चलने वाला इस समय पर सबसे अधिक प्रभावित होगा। देवगुरु बृहस्पति की जो पांचवी सप्तम दृष्टि पड़ रही है पंचम भाव पर, अर्थात संतान से जुड़े हुए कोई अच्छे कार्य इस समय पर सिद्ध होते हैं। आप यदि विद्यार्थी हैं तो विद्या के क्षेत्र में एक बढ़ोतरी होती है।
इस समय पर चूंकि गुरु को ज्ञान का कारक कहा गया है, पंचम भाव पर दृष्टि है, आपके अंदर भी एक नए ज्ञान की वृद्धि होती है। कोई नया नॉलेज, कोई नया स्किल इस समय पर आप सीख पाते हैं, जिसके माध्यम से ये गुरु आपकी भाग्य की प्रबलता को सिद्ध करते हैं। पंचम भाव प्रारब्धों का प्रतिफल होता है, तो इस समय पर जो प्रारब्ध में हमने कर्म किया है और देव गुरु बृहस्पति के समान कोई दूसरा ग्रह नहीं जो हमारे प्रारब्धों के प्रतिफल को दिला पाए, क्योंकि ईश्वर का पर्याय हम इस देव गुरु बृहस्पति को मानते हैं। चूंकि देव गुरु बृहस्पति के पास जो नवम दृष्टि है, ये सबसे अधिक महत्वपूर्ण होता है और इनकी नवम दृष्टि पड़ती है सीधे सप्तम भाव पर। माना जाता है काल पुरुष की कुंडली में देव गुरु बृहस्पति भाग्य के स्वामी होते हैं। इस कारण से इनकी नवम दृष्टि भाग्यवर्धक अर्थात गंगा जल के समान पवित्रता रखती है। सप्तम भाव से जुड़े पॉजिटिव परिणाम मिलेंगे, जैसे कि यदि आपके विवाह नहीं हुए हैं, विवाह की संभावनाएं काफ़ी प्रबल यहाँ पर हो जाती है। जीवन साथी या जीवन संगिनी को लेकर किसी मामले को लेकर के परेशान है, उनके स्वास्थ्य को लेकर के हो या उनके कैरियर को लेकर के हो या फिर किसी अन्य कारणों से हमारा दाम्पत्य जीवन तनावग्रस्त है, यहाँ पर एक शुभ विकल्प निकल करके सामने आता है, अर्थात उस परेशानियों से हमें मुक्ति दिलाते हैं देवगुरु बृहस्पति। सप्तम भाव ही वो स्थान है जो आपके जीवन में एक ऐसा स्थान है जो दाम्पत्य के साथ साथ व्यापार का स्थान होता है, इसलिए व्यापारिक जीवन भी इस समय पर काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। किसी कारण से यदि व्यापार में हमको सफलताओं के शीर्ष मुकाम की प्राप्ति नहीं हो रही है या फिर हम अपने मेहनत को प्राप्त कर रहे हैं, कुछ कम हमें प्राप्ति हो रही है या मात्र हमारा दिनचर्या चल पा रहा है, तो अब गुरु के वक्रत्व अवस्था की दृष्टि पड़ने के कारण व्यापार भी एक उच्चतम स्थान तक पहुंच पाता है। यही देवगुरु बृहस्पति आपके भाग्य के मालिक हैं और भाग्य के मालिक होकर के अपने से तीसरे घर पर हैं और इनकम के भाव पर हैं, और इसलिए भाग्य का सहारा यहाँ पर प्राप्त होता है। दुनिया का सहारा क्या लेना, बस तेरा सहारा काफी है, यही है देवगुरु बृहस्पति। और इस बृहस्पति पर सबसे ज्यादा भरोसा है हमें। तुलसी भरोसे राम के निर्भय होकर सोए, अनहोनी होनी नहीं होनी हो सो होए। इस हिसाब से देखा जाए तो देवगुरु बृहस्पति हमारे जीवन में कोई अनहोनी नहीं होने देंगे और बल्कि जो होने वाला है उसमें भी एक शुभ जागृति का परिणाम हम तक पहुंचा पाएंगे। यही है इनका सबसे बड़ा शुभ प्रभाव कर्क राशि के लिए।
हमने प्रारंभ में ही कहा था एक सावधानी भी रखनी होगी और उस सावधानी को समझिएगा। माना जाता है कि देवगुरु बृहस्पति जहां विराजमान होते हैं वहां दीपक तले अंधेरा कहा गया है। स्थान हानि करे जीवा, अर्थात एकादश भाव पर हैं तो बड़े भाई या बड़े बहन हैं, उनके साथ संबंध इस समय पर अनुकूल रखने हैं। जो हमें लाभ की प्राप्ति इस समय पर होगी, जो हमारी इच्छाओं की प्राप्ति होगी, उस इच्छाओं के लिए हमें भगवान का शुक्रगुजार इस समय पर करना होगा, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति जहां बैठते हैं उस भाव की वृद्धि करते हैं, बढ़ोतरी करते हैं। तो इसमें दो मत की राय नहीं कि लाभ नहीं मिलेगा, बल्कि इस बात की जागृति की आवश्यकता है कि हमें जो लाभ प्राप्त होगा उसको हम कितना मेंटेन रख पाते हैं। यही एकादश भाव जागृत हो रहा है। तो इस समय पर समाज के लिए, अपने धर्म के लिए जितना कुछ आप कर पाते हैं, देवगुरु बृहस्पति के शुभ प्रभाव को आप ले पाते हैं, इस बात को भी जानिएगा। कैसे इस गुरु को मजबूत किया जाए। नवम भाव के स्वामी हैं। नवम भाव तीर्थाटन का होता है, तीर्थ यात्राओं का होता है। समय बहुत बिता दिया हमने, हम दिन रात अपना कर्म कर रहे हैं, लेकिन यदि कुछ समय निकाल करके हम ईश्वर आराधना या तीर्थ यात्रा की ओर जाते हैं, नवम भाव हमारा जागृत होता है। नवम भाव यही वो स्थान है जो भाग्य का घर होता है। तो कोशिश कीजिए यदि इन चार महीनों में किसी धर्म की यात्रा पर आप निकल पाएं। नवम भाव अर्थात आपके जीवन में आपके घर का जो मंदिर होता है वो नवम भाव है। इसलिए वहाँ पर साफ सफाई रखना, वहाँ पर खुशहाली रखना, सौंदर्य से युक्त वो स्थान हो, फूल अच्छे चढ़े हों भगवान पर, कोई सुगंधित वहाँ पर वातावरण हम कायम कर पाते हैं, देव की आराधना कर पाते हैं, अर्थात यही तो वो तत्व है जो गुरु को मजबूत बनाएगा। गुरु का मंत्र यदि हमें प्राप्त है, यदि आपने गुरु दीक्षा ले रखा है, तो इस समय पर उन गुरु मंत्रों का जाप करना आवश्यक होगा। यदि आपने किसी को गुरु नहीं बनाया है तो उस स्थिति पे देवाधिदेव महादेव सारे जगत के गुरु माने जाते हैं। तो उन्हीं के मंत्र ओम नमः शिवाय या फिर सिर्फ नमः शिवाय का मंत्र जाप कीजिएगा। निश्चय मानिए ये देवगुरु बृहस्पति का वक्रत्व अवस्था पर आना विशेष कामनाओं की सिद्धि के साथ साथ कैरियर और कुटुंब में भी एक नए सुख समृद्धि को कायम करने वाला स्थिति हो सकता है। उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा।
बहुत मोटिवेशन मिलता है हमें कि हमने अच्छा कार्य किया है और कर्क राशि ने हमें प्रोत्साहित किया है। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।